H A V O C Mardin. H A V O C na pain na peace. So one, two, three, go.
नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड और हॉलीवुड में होने वाली सारी बातें जानने के लिए हमारे वीडियो ज़रूर चेकआउट करें। तो बढ़ते हैं आज की पहली खबर पे। जैसे कि हमने आपको कल बताया था कि कंगना रनावत जी का ऑफिस कम्प्लीटली डेमोलिश हो चुका था और इसी के कारण कई पॉलिटिशियन उसके बारे में कमेंट्स कर रहे थे। वैसे ही रामदास आठवले जी ने कल कंगना रनावत जी के घर पे विजिट दिया और इसके बारे में कहते हुए उन्होंने मीडिया से कहा कि कंगना रनावत जी के साथ बहुत ही नाइंसाफ़ी हुआ है और गवर्नमेंट के तरफ से उन्हें कॉम्पनसेशन मिलना चाहिए। और रामदास आठवले जी के तरह देवेंद्र फडणवीस ने भी कंगना रनावत के घर के डेमोल्यूशन के बारे में एक स्टेटमेंट दिया। उनका स्टेटमेंट कुछ इस तरह था, Kangana Ranaut issue was blown out of proportion by you, यानी कि Shiv Sena. She is not a political leader. You don't go to demolish Dawood's home, but you demolish her place. अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। जैसे कि हमने कल की वीडियो में बताया था कि रिया चक्रवर्ती और शोविक चक्रवर्ती के बेल के बारे में आज कोर्ट में सेशन रखा जाएगा। तो आज वो सेशन रखा गया था और उसमें उन्होंने ये निर्णय दिया कि रिया चक्रवर्ती और शोविक चक्रवर्ती की बेल की मांग खारिज की जाए। लेकिन अब ये संभावना है कि रिया चक्रवर्ती और शोविक चक्रवर्ती अपनी बेल की मांग हाई कोर्ट से करें। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। लव यू शंकर मूवी की शूटिंग वाराणसी में चालू थी, लेकिन कुछ लोगों ने मिलकर उसे रोक दिया। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट जी ने अपनी मूवी ब्रह्मास्त्र की शूटिंग स्टार्ट कर दी है और ये बात सामने आई है कि शायद से अमिताभ बच्चन भी उनके साथ काम में जुट जाएंगे। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। सुशांत सिंह राजपूत के देहांत के बाद बॉलीवुड में होने वाली नेपोटिज्म और ड्रग कंजम्पशन की बातें बहुत तेज़ी से बढ़ने लगी है और इसी दौरान कंगना रनावत जी ने एक स्टेटमेंट दिया कि निन्यानवे प्रतिशत लोग ड्रग कंजम्पशन करते हैं। इसी के उत्तर में राहुल देव जी ने ये स्टेटमेंट दिया कि उनके 112 फिल्म के करियर में उन्होंने कभी भी ड्रग का इस्तेमाल नहीं किया। इसी दौरान एक आश्चर्यजनक बात भी सामने आई और वो थी कि शायद विकी कौशल भी ड्रग कंजम्पशन करते हैं। उनके बचाव में राहुल देव ने ये कहा कि विक्की कौशल जैसे एक टैलेंटेड आदमी को ड्रग की ज़रूरत नहीं है। बढ़ते हैं अगली खबर पर। एक एक्ट्रेस और मॉडल के रूप में जाने जाने वाली पूनम पांडे जी ने आज फाइनली अपने बॉयफ्रेंड सैम बॉम्बे के साथ शादी कर ली। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। परेश रावल जी को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किया गया और अपॉइंट होते ही उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि I am looking forward to open as much as schools of drama and media for the children of India. बढ़ते हैं कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ की तरफ। हाल ही में अवतार मूवी के सीक्वल की शूटिंग में जेम्स कैमरॉन और सिगर्नी वीवर को एक पूल में शूटिंग करते हुए पाया गया। अब बढ़ते हैं अगली खबर पे। हॉलीवुड की बहुत ही फेमस एक्ट्रेस डायना रिग की आज 82 के एज पे देहांत हो गया। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ।
टॉम हैंक्स के द्वारा डायरेक्ट किया गया एल्विस प्रेस्ली की बायोपिक की मूवी की शूटिंग ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.